दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं best non Chinese smartphones under ten thousand rupees जो आप ले सकते हैं फ्लिपकार्ट से। और दोस्तों बिलीव मी इस प्राइस रेंज में ये स्मार्टफोन्स काफ़ी अच्छे फीचर्स प्रोवाइड करते हैं। और इससे पहले हम best non Chinese smartphones under fifteen thousand rupees के लिए भी वीडियो बना चुके हैं और उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। पर इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि ऐसी क्वालिटी टेक्निकल वीडियोज़ हम रोज लेकर आते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो के साथ में। दोस्तों, शुरुआत करते हैं इस लिस्ट के फिफ्थ नंबर के स्मार्टफोन के साथ में और ये आता है नोकिया की तरफ से और इसका नाम है नोकिया 3.2। अगर बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की तो यहाँ पे आपको 6.26 इंच की एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले मिलती है जो काफ़ी अच्छे कलर्स प्रोड्यूस करती है और नोकिया के डिस्प्ले काफ़ी अच्छे होते हैं। अगर बात करें इसके डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की तो नोकिया हमेशा से अपने प्रीमियम सेगमेंट के लिए जाना जाता है और ये काफ़ी प्रीमियम लेवल के स्मार्टफोन्स बनाता है और दस हज़ार रुपये की प्राइस रेंज में भी ये काफ़ी प्रीमियम लगता है। अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 429 प्रोसेसर मिलता है जो काफ़ी सफिशियंट है नॉर्मल टास्किंग के लिए, कोई भी लैग या हैंग नहीं मिलेगा एप्लीकेशन ओपनिंग और क्लोजिंग में, पर हैवी गेमिंग आप इसमें नहीं कर सकते। अगर बात करें इसके कैमरास की तो इसमें आपको पीछे की तरफ 13 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है और आगे की तरफ 5 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। इसमें आपको डुअल कैमरा सेटअप नहीं मिलता। दोस्तों, बात करते हैं इस स्मार्टफोन की बैटरी की और यहाँ पे आपको चार हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी मिलती है जो आपको आराम से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप दे देती है और बंडल्ड फास्ट चार्जर मिलता है दस वॉट का। और अगर बात करें इसकी प्राइस की तो ये आठ हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये का मिलता है फ्लिपकार्ट के ऊपर और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। दोस्तों, इस लिस्ट में हमने जो चौथे नंबर पर स्मार्टफोन रखा है वो आता है सैमसंग की तरफ से, उसका नाम है सैमसंग गैलेक्सी ए टेन एस। अगर बात करें इसके डिस्प्ले की तो इसमें आपको 6.2 इंच की इन्फिनिटी वी डिस्प्ले मिलती है जिसे आप basically dew drop notch display भी बोल सकते हैं। यहाँ पे आपको एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले मिलता है जो काफ़ी अच्छे कलर्स प्रोड्यूस करता है और सैमसंग के डिस्प्ले हमेशा से काफ़ी अच्छे रहे हैं। ये एक I P S L C D display है। अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें आपको MediaTek M T six seven six two processor मिलता है जो हेवी गेमिंग के लिए नहीं बना है। नॉर्मल टास्किंग में आपको कोई भी इश्यूज नहीं आएंगे। अगर बात करें इसके कैमरास की तो इसमें आपको पीछे की तरफ डुअल कैमरा मिलता है थर्टीन प्लस टू का और आगे की तरफ एट मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। चार हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी मिलती है, एंड्रॉइड नाइन पाई के साथ में आता है और इसमें आपको रैम और जो स्टोरेज है वो दो G B sixteen G B से शुरू होकर थ्री जी बी और थर्टी टू जी बी भी मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन बन जाता है अपनी प्राइस के हिसाब से और इसमें आपको टेन what का फास्ट चार्जर बंडल मिलता है। अगर बात करें इसके प्राइस की तो ये eight thousand nine hundred ninety nine rupees का आता है फ्लिपकार्ट पे और लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। दोस्तों, बात करते हैं इस लिस्ट के तीसरे नंबर के स्मार्टफोन की और ये आता है एसुस की तरफ से, उसका नाम है Asus Zenfone Max M two. अगर बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की तो इसमें आपको 6.26 इंच की एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले मिलती है जो काफ़ी अच्छे कलर्स प्रोड्यूस करती है। इसमें आपको I P S L C D panel मिलता है और इसकी आउटडोर ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी है। अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन 632 मिलता है जो एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और नॉर्मल गेमिंग और नॉर्मल टास्किंग के लिए बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। अगर बात करें इसके कैमरास की तो इसमें वो पीछे की तरफ डुअल कैमरा मिलता है थर्टीन प्लस टू का और आगे की तरफ एट मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है जो डे लाइट में अच्छी फोटोज लेता है। इसमें आपको चार हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी मिलती है एंड्रॉयड नाइन पाई के साथ में आता है, हेडफोन जैक मिलता है, सिंगल डाउन फायरिंग स्पीकर मिलता है, एफएम रेडियो भी मिलता है और साथ में ये चार जी बी चौंसठ जी बी के वेरिएंट के साथ में आता है। दोस्तों अगर बात करें इसके प्राइस की तो ये eight thousand nine hundred ninety nine rupees का आता है फ्लिपकार्ट पे और इस प्राइस में ये काफ़ी वैल्यू फॉर मनी डिवाइस है जिसे आप देख सकते हैं। दोस्तों अगर बात करें इस लिस्ट के दूसरे नंबर के स्मार्टफोन की तो आता है नोकिया की तरफ से और उसका नाम है नोकिया 6.1 प्लस। इसको लॉन्च हुए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम हो गया है, पर जब ये लॉन्च हुआ तो, तो सत्रह हज़ार रुपये का हुआ था और अब इसकी प्राइस काफ़ी कम हो चुकी है और ये देखने में काफ़ी प्रीमियम लगता है। अगर बात करें इसके स्पेसिफिकेशन की तो इसमें आपको 5.8 इंच की डिस्प्ले मिलती है, नॉच्ड डिस्प्ले मिलती है फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ में, I P S L C D panel है और ये काफ़ी अच्छे कलर्स प्रोड्यूस करता है। अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन 636 मिलता है जो एक ऑक्टा-कोर प्रोसेसर है और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देता है। अगर बात करें इसके कैमरास की तो वो पीछे की तरफ 16 प्लस फाइव मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है और आगे की तरफ 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है और दोनों ही कैमराज डिम लाइट में और नॉर्मल लाइटिंग कंडीशन में काफ़ी अच्छे फोटोज लेते हैं और नोकिया काफ़ी अच्छे स्मार्टफोन्स बनाता है। चार हज़ार एम एच की एक बड़ी बैटरी मिलती है, चार जी बी चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट दस हज़ार रुपये का आपको मिल जाता है फ्लिपकार्ट के ऊपर। दोस्तों अगर बात करें इस लिस्ट के फर्स्ट नंबर के स्मार्टफोन की तो ये आता है एसुस की तरफ से और उसका नाम है Asus Zenfone Max Pro M two। थोड़ा सा लंबा नाम है पर इसमें आपको जो स्पेसिफिकेशंस मिलते हैं वो भी काफ़ी अच्छे मिलते हैं। अगर बात करें इसके डिस्प्ले की तो इसमें आपको 6.3 इंच की फुल एच डी रेजोल्यूशन वाली डिस्प्ले मिलती है जो एक I P S L C D panel है और इसमें आपको 450 निट्स की ब्राइटनेस लेवल मिलती है। कलर रिप्रोडक्शन इसके काफ़ी अच्छे हैं। अगर बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन 660 ए आई ई वाला प्रोसेसर मिलता है जो आपको आराम से एक लाख सत्तर हज़ार का एंटूटू स्कोर देता है। इसमें आप मीडियम ग्राफिक्स पे पबजी भी खेल सकते हैं, नॉर्मल टास्किंग में आपको कोई भी इश्यूज नहीं आएंगे। अगर बात करें इसके कैमरास की तो इसमें वो पीछे की तरफ डुअल कैमरा मिलता है ट्वेल्व प्लस फाइव मेगापिक्सल का और आगे की तरफ थर्टीन मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। ये पाँच हज़ार एम एच की बैटरी के साथ में आता है और इसमें आपको out of the box Android nine Pie का सपोर्ट मिलता है और ये एक बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है। इसमें आपको चार जी बी चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट दस हज़ार रुपये के आसपास में मिल जाता है, पर अगर आप तीन जी बी बत्तीस जी बी लेंगे तो ये नौ हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये के बीच में पड़ेगा। इसकी प्राइस नौ हज़ार से दस हज़ार के बीच में है जो बेस वेरिएंट है उसकी, और चार जी बी चौंसठ जी बी वाला ये दस हज़ार से स्लाइटली ऊपर है। तो दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारा चैनल, शेयर करें हमारा वीडियो अपने दोस्तों के साथ में और बने रहें अगले वीडियो तक। Thank you so much for watching.